तो इस बार हम चैप्टर 1109 के स्पोइलर लेकर आ चुगे हैं जो कि इस बार तो हम चैप्टर के स्पोइलर में देखेंगे के वर्ल्ड की आधी गवर्मेंट एगहट में पहुच चुकी है मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा वाट एगहट पूरी वर्ल्ड गवर्मेंट पहुच चुकी है लूफी ने किजारो और सैटन को दोनों हातों से जाइंट फोम में दबोज रखा है तो स्टार्ट करते हैं स्पोइलर इस बार के स्पोइलर कुछ जाद ही हो है इसलिए मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा है तो चैप्टर की स्टार्टिंग महीं से होती है इस पानों से जहां ओनी समा अब उन्हें में डूप रहा है जैसे टाइटैनिक लगता है इसे असे लगता है कि इसी ड्रागन में उसमा को समुझ दपास ले जाते हैं या फिर इमो इमो को देख सकते हैं बाट इन्फरमिशन नहीं है वानों की लड़ाई में लोफी जो लड़ते हैं कि फिर स्टार्टिंग होती है डॉक्टर बेगर पंक जो की रिकोरडिट मेंसीज पूरे वर्ल्ड में पहला ना चाहता है अधिर को पूरे वाल्ड में बाब्लड है सूचरें मैंसिज का सपाथि यह सब्रोडकास्ट हो रहा है कि वेगा पंक के रहा है अपने डेंडेंड मोसी ओन कर लो और मैसिज देख लो वहीं मौर गन जो की न्यूस है लाता है इसका अख्वार का हुआ है और वहीं वीपी वेपोल उसाइड ड्रैगन भी सुन राइस मैसेज को या साइड आ सकता है कि मैसेज को ब्रोडकास्ट हो रहा है कि मैसेज नहीं है मैसेज वाला नहीं है दो सह रहे हो कि जारू पिटी रहा है पिटे रहा है पिटता ही रहता है कि अलोफी ने अमेसा की तरह ही डौट करके लूफी पे अटक करना चाहता है वाट लूफी तो जाइंट फॉम में है वो हमेसा है से कर दोज करते रहा है वही एग हाट में देखते हैं सैटन को कितना मारा कुटते की तरह एंक के की इन ओब ऐसी होगह गए वड़Now पुढ­की रहे हैं यूथ लुफी सो किम थोड़ी है वर भी मारे जा हैं सेयटन सम्वेनिंग ऐसे कोई जूस्व या पताँ नहीं जो भी करता है यह सायद वह 5 गुरुष राय को बोलाना चाहता है कि या पूझे वीश्ट को बुलाना चाहता है ङा जोह तक इस पोलर में कि पांचो चारो और ग्रोस राय आ सकते हैं लोफे इन पांचों के साथ अकेला ही लड़ेगा या अपने दोस्तों को भी बुलाएगा